हेलो दोस्तों, hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी साहित्य के आदिकाल से महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। तो जैसे कि हम सभी टॉपिक से प्रश्न उत्तर करते जा रहे हैं, जो कि आगामी आपकी परीक्षा है, चाहे आप emrs की तैयारी कर रहे हो, चाहे फिर आप BPSC, TGT, PGT की तैयारी कर रहे हो, तो सभी परीक्षाओं के लिए ये प्रश्न आपके बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पहला प्रश्न है, तो अभी जो हमारा टॉपिक है वो है आदिकाल। तो जितने भी इसके महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर होंगे बहुत ही आप सभी की आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए सारे ही प्रश्नों को जरूर देखिएगा और आपकी कोई डाउट हो इनसे संबंधित तो कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए अपने प्रश्न हम शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, हिंदी के कवियों का वृत्त संग्रह ठाकुर शिव सिंह सरोज सॉरी ठाकुर शिव सिंह सेंगर ने कब लिखा था? तो ये लिखा था सन 1833 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, शिव सिंह सेंगर के इतिहास का नाम क्या है? तो इनके द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है उसका नाम है शिव सिंह सरोज। अगली पुस्तक है, सर जॉर्ज गिर्सन ने अपना इतिहास ग्रंथ लिखा था, तो ये लिखा था सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में। और इनके द्वारा जो लिखित पुस्तक है उसका नाम क्या है? तो इस पुस्तक का नाम है the modern vernacular literature of northern Hindustan. अगला प्रश्न है, मिश्र बंधुओं द्वारा लिखित कवि वृत्त संग्रह यानी इनके द्वारा जो इतिहास ग्रंथ रचा गया उसका समय क्या है? तो उसका समय है 1913 ईस्वी। और इनकी पुस्तक का नाम क्या है? तो इनकी पुस्तक का नाम है मिश्र बंधु विनोद। ठीक है, चलिए अब हमारा अगला प्रश्न आ जाता है, मिश्र बंधु द्वारा रचित मिश्र बंधु विनोद ग्रंथ कितने भागों में विभाजित है? तो ये चार भागों में विभाजित है। अगला प्रश्न है, आदिकाल का नाम वीर गाथा काल किस साहित्यकार ने रखा है? तो इसका नाम वीर गाथा काल रखने वाले हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वीर गाथा काल में साहित्यिक पुस्तकों की संख्या मानी है, तो उन पुस्तकों की संख्या उन्होंने चार मानी है वीर गाथा काल में। आचार्य शुक्ल ने आदिकाल में देश भाषा काव्य में कितनी पुस्तकों की गणना की है? तो इन्होंने आठ पुस्तकों की जो है गणना की है। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा रासो ग्रंथ वीर गाथात्मक नहीं है? तो वीर परक नहीं है, बीसल देव रासो जो है श्रृंगार परक रचना है। श्रृंगारी रचना में जब नाम आता है तो हम बीसल देव का नाम डालेंगे। और वैसे बाकी जो है वो हमीर रासो, विजयपाल रासो, खुमान रासो, ये क्या है? वीर गाथात्मक है। चलिए आगे प्रश्न है, यहाँ पे आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार वीर गाथा काल की चार साहित्यिक पुस्तकें हैं, तो इन्होंने विजयपाल रासो, हमीर रासो, कीर्तिलता और कीर्ति पताका इन सभी पुस्तकों को माना है। आचार्य शुक्ल का इतिहास ग्रंथ हिंदी शब्द सागर से किस नाम से जो है ये पुस्तक प्रकाशित हुआ था? तो ये हुआ था हिंदी साहित्य का विकास नाम से। हमारा अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ लिखा, तो ये लिखा था सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। फिर यहाँ पे अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ लिखने में किन रचनाओं का सहारा लिया था? तो उन्होंने मिश्र बंधु विनोद, हिंदी कोविद माल रत्नमाला, कविता कौमुदी और ब्रज माधुरी सार, यानी कि इसका उत्तर हो जाएगा का ऑप्शन। अगला प्रश्न है, जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब ही साहित्य है, ये किसने माना है? तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा माना गया है। आगे हमारा प्रश्न है, आदि काल यानी कि वीर गाथा काल की रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जो समय सीमा है वो क्या है? तो रामचंद्र शुक्ल के अनुसार संवत 1050 से 1375 ईस्वी। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का आरंभ माना जाता है, तो ये माना जाता है अपभ्रंश से। अगला प्रश्न है, प्राकृत की अंतिम अवस्था अपभ्रंश से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना, तो ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगला प्रश्न है, उस समय जैसे गाथा या गाहा कहने से प्राकृत का बोध होता था, वैसे ही दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश का ये कहने वाले कौन है? तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है और अधिकतर जो है आपकी परीक्षाओं में पूछा गया है। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश या प्राकृत भाष हिंदी के पद्यों के उदाहरण पहले मिलते मिलते हैं, तो ये सबसे पहले में बौद्ध में मिलते हैं। मुंज और भोज का समय है, तो इनका समय है संवत 1050। चलिए आगे प्रश्नों को देखते हैं। महाराजा भोज के समय से लेकर हम्मीर देव के समय तक की अवधि को आदिकाल माना है, तो ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगला प्रश्न है, एक नार ने अचरज किया, सांप मार पिंजरे में दिया, तो ये किसकी पंक्ति है? अमीर खुसरो की। अगला प्रश्न है, बालचंद बिजावई भाषा, दुह नहीं लग गई दुज्जन हासा, ये पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्ति जो है विद्यापति की है और ये इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में पूछी जाती है। और इसकी भाषा की बात करूँ तो ये जो है अवहट्ट भाषा, सॉरी मैं नाम भूल गई, अवहट्ट भाषा में जो है ये रचित है। चलिए अगला है, अगिन जलागी नीर में कंदो जलिया झार, उत्तर दक्षिण के पंडिता रहे विचार विचार, ये किसने कहा है? कबीरदास ने। अगला है, देसिल बयना सबजन मिठ्ठा, ते तैसन जपो अब हट्टा, ये किसकी पंक्ति है? विद्यापति की है और ये पंक्ति भी आपके महत्वपूर्ण है। चलिए आगे प्रश्न है, हिंदी साहित्य का आदिकाल इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। हमारा अगला प्रश्न है, प्राकृत प्रकाश के रचयिता का नाम क्या है?
तो इसके रचयिता का नाम है वररुचि। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश का नाम पहले पहल किसके शिलालेख में मिलता है? तो ये मिलता है वल्लभी राजा धारसेन द्वितीय के लेख में। अगला प्रश्न है, भरत मुनि का समय है तो भरत मुनि का समय है विक्रम तीसरी शती में। चलिए हमारा आगे प्रश्न है, भामह का समय है तो विक्रम संवत सातवीं शती जो है भामह का समय है। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश या प्राकृत भाष हिंदी में रचना होने का पता चलता है तो ये पता चलता है विक्रम सातवीं शती में। देवसेन का समय है तो देवसेन का समय है संवत नौ सौ नब्बे ईस्वी। श्रावकाचार किसकी रचना है? तो ये देवसेन की रचना है। हमारा अगला प्रश्न है, दब सहाव पयास, यानी कि द्रव्य, स्वभाव और प्रकाश, ये रचना किसकी है? तो ये देवसेन की रचना है और ये रचना भी कई बार परीक्षा में पूछी गई है। पुष्पदंत का समय है तो पुष्पदंत का समय है संवत एक हजार उनतीस ईस्वी। आदि पुराण और उत्तर पुराण रचना के रचयिता है तो इसके रचयिता है पुष्पदंत। अगला है, जसहर चरियु किस जैन कवि की रचना है? तो ये पुष्पदंत की रचना है। बौद्धों का प्रभाव किन भागों में था? तो इनका प्रभाव जो है पूर्वी भागों में था। वहीं पे सिद्धों का जो प्रभाव है या सिद्धों का क्षेत्र कहाँ है? तो बिहार से लेके असम तक जो है, बिहार से असम तक सिद्धों का क्षेत्र था। चलिए अगला है, बौद्ध गान और दोहा किन की रचनाओं का संग्रह है? तो ये सिद्धों की रचनाओं का संग्रह है और किन के द्वारा लिखा गया है? ये पुस्तक भी किसके द्वारा लिखी गई है अधिकतर पूछा जाता है, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ। ये पुस्तक जो है हर प्रसाद शास्त्री, ये इनकी पुस्तक है, ठीक है। चलिए हमारा ये बौद्धगान और दोहा हरप्रसाद शास्त्री की पुस्तक है। चलिए आगे प्रश्न है, सिद्धों में सबसे पुराने माने जाते हैं, तो सिद्धों में सबसे पुराने माने जाते हैं वो है सरहपा। सरहपा का समय क्या है? तो संवत 690। लुईपा, यहाँ पे ई आएगा, लुईपा का समय क्या है? संवत 830 के आसपास। का तरुवर पंचबिड़ाल, ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति भी याद रखिएगा, ये लुईपा की पंक्ति है। अब यहाँ पे कालक्रम अनुसार जो है इनको लगाना है, तो सबसे पहले आपने जान लिया कि जो सरहपा है इनका समय क्या है 690। इसके बाद लुईपा का समय आ जाता है, तो सरहपा, लुईपा, विरूपा और कड़हपा, तो यहाँ पे उत्तर ये हो जाएगा। <coughs> अगला <coughs> अगला प्रश्न है, महासुखवाद का किस शाखा में जन्म हुआ? तो इनका जन्म जो है वज्रयान शाखा में हुआ है। या अगला प्रश्न है, श्री समाज का निर्माण हुआ, तो श्री समाज का निर्माण भी वज्रयान शाखा के अंतर्गत हुआ है। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, गंगा जाऊँगा माझे बही बहरे नाई, ये उक्ति किसकी है? तो ये उक्ति जो है कण्हपा की है। अगला प्रश्न है, संध्या भाषा या संध्या भाषा किसकी वाणियों की भाषा है? तो ये संध्या भाषा जो है सिद्धों की भाषा है। बौद्ध शास्त्र में कितने प्रतिबंध या विकार है? तो इसमें जो है हमें पाँच विकार जो है देखने को मिलते हैं। युग नद की भावना किसमें है? तो ये वज्रयान शाखा में पाई जाती है। अगला है, जिमी लोण बिल्ली जई पानी यही तिमी धरणी लई चित, ये कथन किसका है? तो कण्हपा का है। अगला प्रश्न है, कौल कपालिक का जन्म किस शाखा में हुआ है? तो ये वज्र शा, वज्रयान शाखा में इनका जन्म हुआ है। चलिए आगे प्रश्न लेते हैं। गोरखनाथ के नाथ पंथ का मूल था, तो ये कहाँ से इसकी शुरुआत हुई? तो वज्रयान शाखा से। गोरखनाथ ने किसके योग का सहारा लेकर हठ योग का प्रवर्तन किया? तो पतंजलि का। वज्रयानियों का प्रभाव किस क्षेत्र में था? तो भारत के पूर्वी क्षेत्र में। गोरखनाथ ने अपने ग्रंथ का प्रचार किया तो देश के पश्चिमी भागों में, यानी कि राजपुताने व पंजाब में अपना प्रचार किया। गोरखनाथ का समय माना जाता है तो राहुल सांकृत्यायन के अनुसार इनका समय क्या माना जाता है? विक्रम की दसवीं सदी जो है इनका समय माना जाता है। रत्नाकर जोपम कथा किस संप्रदाय का मानक ग्रंथ है? तो ये सिद्धों का जो है मानक ग्रंथ है। गोरखनाथ के गुरु कौन थे? तो मच्छिंद्रनाथ जो है गोरखनाथ के गुरु थे। मच्छिंद्रनाथ के गुरु कौन थे? तो देखिए जालंधर तो नहीं थे। यहाँ पर मच्छिंद्रनाथ के जो गुरु थे, यहाँ पे मच्छंदर दिया हुआ है, तो <coughs> प्रश्न में भी थोड़ा सा लग रहा है, तो जालंधर नाथ जो है यहाँ इसका उत्तर है। ज्ञानदेव के गुरु थे, तो ज्ञानदेव के गुरु कौन थे? तो गोरखनाथ थे। चलिए आगे प्रश्न लेते हैं। गोरखनाथ का समय दसवीं शताब्दी नहीं मानते हैं, तो ये रामचंद्र शुक्ल जो है गोरखनाथ का समय दसवीं शताब्दी नहीं मानते हैं। फिर यहाँ पे कालक्रम अनुसार सही मेल क्या है? <clears throat> तो देखिए मच्छिंद्रनाथ के जो गुरु है, यहाँ पे हम कह सकते हैं कि मच्छिंद्रनाथ के गुरु कौन थे? तो आदिनाथ, जो भगवान शिव थे। मुझे नाम याद नहीं आ रहा था। तो आदिनाथ जो भगवान शिव थे, उनको जो वहाँ से हम शुरुआत मान सकते हैं कि इनकी परंपरा का हुआ है। उनके बाद मच्छिंद्रनाथ या मच्छिंद्रनाथ जो भी थे, इनका समय है। तो यहाँ पे कालक्रम अनुसार की बात जब की गई तो देखिए सबसे पहले आदिनाथ, फिर मत्स्येंद्रनाथ, फिर गोरखनाथ और फिर ज्ञानदेव।
तो इस प्रकार से जो है इनका क्रम आएगा और इसलिए ज्ञानदेव के जो गुरु थे वो गोरखनाथ थे, ठीक है। तो ये जो है कालक्रम अनुसार है। चलिए अगला है, गोरखनाथ का समय पृथ्वीराज चौहान के समय का मानते हैं, तो ये मानने वाले हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आगे प्रश्न है, नाथ संप्रदाय में बालनाथ किसे कहा जाता है? तो बालनाथ कहा जाता है जलंधर नाथ को। मत्स्येंद्र नाथ किसके शिष्य थे? तो मत्स्येंद्र नाथ जो है जलंधर के शिष्य थे। फिर नाथों की संख्या कितनी मानी गई है? तो इनकी संख्या नौ मानी गई है। नाथों में प्रथम गिनी जाती है तो वो है नागार्जुन। तो यहाँ देखिए जब बात आती है कि नाथों में प्रथम गिने जाते हैं तो नागार्जुन गोरक्ष सिद्धांत के अनुसार नागार्जुन जो है वो प्रथम गिने जाते हैं। वहीं पे अगर डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार यही प्रश्न आता, यहाँ पे देखिए जब बात आती है तो यहाँ पे क्या है, आपको मैं प्रश्न प्रश्न क्लियर कर दूं तो गोरक्ष सिद्धांत के अंतर्गत जो पहले <clears throat> नाथ आते हैं वो है नागार्जुन, फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे आते हैं जड़ भरत, तीसरे नंबर पे आते हैं हरिश्चंद्र, फिर उसके बाद आते हैं, ये तीन पे हो गया, चार पे आते हैं सत्यनाथ, फिर पांच पे आते हैं भीमनाथ और छह पे आते हैं गोरक्षनाथ या गोरखनाथ कह ले, छह पे ये आते हैं, सात पे आते हैं चरपटनाथ और आठ पे आते हैं जालंधरनाथ और नौ पे मलयार्जुन। तो ये हाँ इसके अनुसार क्या है, नागार्जुन प्रथम पे आते हैं। वहीं पे अगर रामकुमार वर्मा की बात कर ले तो देखिए आदिनाथ, फिर मत्स्येंद्रनाथ, फिर गोरखनाथ, फिर गाहिणीनाथ, फिर चरपटनाथ, फिर चौरंगीनाथ, फिर ज्वालेंद्रनाथ, भरतनाथ, फिर गोपीचंद्रनाथ। तो इनका कुछ इस प्रकार से क्रम होगा। चलिए आगे प्रश्न लेते हैं, कौन से नाथ सिद्धों में भी गिने जाते हैं? तो देखिए नागार्जुन, गोरखनाथ, चरपट और जालंधर, ये सभी जो है सिद्धों में भी गिने जाते हैं। आगे प्रश्न है, चौरासी सिद्धों में बहुत से मछुए, चमार, डोम, कहार, लकड़हारे, दर्जी तथा बहुत से शूद्र कहे जाने वाले लोग थे, अतः जाति पाति के खंडन को तो वे आप ही थे। तो ये कथन किसका है? तो ये कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। कनफटे कहलाते थे, तो कनफटे कहलाते थे नाथ। <coughs> आगे प्रश्न है, अवधु रहिया हाटे बाटे रूप बिरस की छाया, ये पंक्ति किसकी है? तो गोरखनाथ की है। गोरख बोध और गोरखसार ये पुस्तकें किसकी है? तो गोरखनाथ की। सिद्धों में सबसे पुराने माने जाते हैं तो वो है सरहपा। सरहपा का समय क्या है? छह सौ नब्बे ईस्वी। सांप्रदायिक शिक्षा देने की प्रवृत्ति थी तो ये प्रवृत्ति थी सिद्धों में।
आगे प्रश्न लेते हैं, आचार्य शुक्ल जी किसके साहित्य को शुद्ध साहित्य की कोटि में नहीं मानते हैं? तो सिद्धों के साहित्य को वो शुद्ध कोटि में नहीं मानते, तो ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे है, सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन प्रसिद्ध व्याकरण ग्रंथ किसका है? तो शब्दानुशासन जो पुस्तक है वो हेमचंद्र की है। अगला है, भला हुआ जो मारिया बहिणी मारा कंतु, ये पंक्ति भी इंपॉर्टेंट है और ये पंक्ति किसकी है? हेमचंद्र की है। अगला है, कुमार पाल चरित नामक ग्रंथ किसका है? तो ये भी हेमचंद्र का है। कुमार पाल चरित, इसकी भाषा क्या है? तो ये प्राकृत भाषा है। ईयाश्रय काव्य की रचना की है, तो इसकी रचना हेमचंद्र ने की है। चलिए आगे प्रश्न है, कुमारपाल प्रतिबोध का गद्य पद्य में प्राकृत काव्य लिखा है, तो ये लिखने वाले हैं सोमप्रभ सूरी। कुमारपाल प्रतिबोध नामक उपदेश काव्य कब लिखा गया? तो ये लिखा गया संवत 1211 में। अगला प्रश्न है, प्रबंध चिंतामणि नामक ग्रंथ के रचयिता है, तो इसके रचयिता है मेरे तुंगाचार्य। तो ये सभी रचनाएं आप याद रखें क्योंकि आदिकाल में इन्हीं रचनाओं से प्रश्न बनते हैं। प्रबंध चिंतामणि संस्कृत के किस ग्रंथ के ढंग का बना है? तो भोज प्रबंध का। प्रबंध चिंतामणि ग्रंथ कब रचा गया? तो संवत 1361 में। जय सक्कर से खंड थिए तो इस मीठी चूरी, ये पंक्ति किसकी है? तो ये मुंज की पंक्तियां हैं। आगे प्रश्न है, प्राकृत पिंगल सूत्र में पद संकलित है, तो इसमें ये जो है विद्याधर का है। हमीर रासो ग्रंथ के रचयिता है, तो इसके रचयिता है शार्ङ्गधर। अपभ्रंश ग्रंथों की परंपरा का अंत आचार्य शुक्ल किससे मानते हैं? तो हमीर रासो से। विद्यापति का समय माना जाता है तो संवत 1460। आगे प्रश्न है, बीसल देव रासो तथा पृथ्वीराज रासो को संदिग्ध मानते हैं, तो ये मानने वाले हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कीर्ति लता रचना के रचयिता है, तो इसके रचयिता है विद्यापति। कीर्ति पताका के रचयिता है विद्यापति। आचार्य शुक्ल ने किस प्रकार के काव्यों के आधार पर आदिकाल को वीर गाथा काल नाम दिया है? तो देश भाषा काव्य के आधार पर। अपभ्रंश काल में जैन नाथ सिद्ध कवियों की रचनाओं को साहित्य नहीं मानते थे, तो ये नहीं मानते थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल। वैष्णव मतावलंबी साहित्य का कम साहित्य कम मिलता है, तो वैष्णव मत जो हमें आदिकाल में कम देखने को मिलता है। तांत्रिक साधना की प्रधानता थी, तो ये नाथों में थी। सहज जीवन पर बल देते थे, तो नाथ जो है सहज जीवन पर बल देते थे। जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे, ये सिद्धांत किसका था? बौद्ध का। अवधूत मत या अवधूत संप्रदाय कहा जाता है, तो ये नाथों को कहा जाता है। आदिकाल में प्रामाणिक साहित्य किसका है? तो ये जैन का है।
फाग अथवा चरित अथवा आचार्य काव्य लिखे जाते थे तो ये सभी काव्य जो है वो जैनों द्वारा लिखे जाते थे। पुरुष परीक्षा किसकी संस्कृत में रचित रचना है? तो ये विद्यापति की रचना है। विद्यापति के ऊपर तो जितने प्रश्न आते हैं आप सभी कर लीजिए, क्योंकि बार बार ये रिपीट होते हैं। कीर्तिलता की भाषा क्या है? तो ये अवहट्ट है। पवनचर्यु के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है स्वयंभू। <clears throat> चलिए आगे प्रश्न है। रिट्ठे मणिचर्यु इसके रचयिता कौन है? तो ये स्वयंभू है। चौसठ महापुरुषों की कथा किस रचना में लिखी गई? तो ये लिखी गई है महापुराण में। महापुराण के रचयिता कौन है? तो वो है पुष्पदंत। भू परिक्रमा के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है विद्यापति। देखिए मैं टिक कर जो जो महत्वपूर्ण है। किरान उस सादेन, ये किसकी रचना है? अमीर खुसरो की। खालिक बारी किसकी रचना है? अमीर खुसरो की। पृथ्वीराज विजय, इसके रचयिता कौन है? जयनायक। नरपति नाल की कौन सी रचना है? तो बीसलदेव रासो। नल सिंह की कौन सी रचना है? तो विजयपाल रासो। परमाल रासो के रचयिता कौन है? तो जगनिक। खुमान रासो के रचयिता कौन है? दलपत विजय। तो चलिए आज की वीडियो में हम इतने ही प्रश्नों को लेते हैं, बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में ले लूंगी। तो आप सभी को ये प्रश्न कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और आपका कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।